हेलो गाईज, आप सभी का बाला की रसो यूटूब चेनल पर स्वागत है आज की रेस्पी है मसरूम और सिम्ला मिर्च की सबजी बनाना तो आईए बनाते हैं मसालेदार मसरूम और सिम्ला मिर्च की सबजी मसरूम और सिमला मिर्च बनाने के लिए ये हमने मसरूम लिए हैं ये हमने दो पैकेट मसरूम के लिए हैं इनको धो के अच्छे से साफ करके इस प्रकार से हम मैंने टुकडों में कट कर लिया है दो सिमला मिर्च लिए है इसको बारीक टुकडों में कट किया है दो ही टिमाटर लिये हैं इसको भी बारीक कट कर लिया है तीन हरी मिर्च ली है इसको भी बारीक कट कर लिया है मैंने ये 20 से 25 मैंने लसिंद की कलिया ली है इसको मैंने चौपर में चौप कर लिया है एक अदरक्के टुकडे को भी चोपर में चोप कर लिया है ये मैंने 5 प्याज लिये हैं इसको भी चोपर में चोप किया है इसको मैंने मोटा मोटा चोप किया है तो आई ये बनाते हैं मसरूम और सिम्ला मिर्च की सबची ये मैंने कड़ाई ली है कड़ाई को मैं गरम होने द दाल दूँगी तक हमारा चटप चुका है अब में लसन दाल दूँगी तक हमारा बुन चुका है अब मैं इसमें प्याज दाल दूँगी प्याज को भी में भून दूँगी तक हमारे बुन चुके हैं अब मैं इसी के साथ ये मस्रूम दाल दूँगी और मस्रूम को भी खोड़ा सा भून लेंगे इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दिया है साथ ही मैं इसमें अधर बडाल देती हूं और इसे भी मैं ढपके एक से दो मिनट पकने दूँगी मीडियम गैस पे ही पकने देंगे हम इसे तो आईए चेक करते हैं यह हमारे मस्रूम दिवन चुके हैं अब मैं इसमें यह किमाटर डाल दूँगी और साथ ही मैं इसमें सिंगला मिर्च और हरी मिर्च में डाल दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी गैस को मैं हाई कर देती हूं और अब मैं इसके अंदर मसाले एड़ करूँगी खल्दी पोडर आधा चम्मच सेंखhhh टीशा हुगा धनिया एक चम्मच और लाल मिर्ची पोडर आधा चम्मच तेगन एक हिस कोड में डाल रही हूं नमक अपने स्वाले मसाल ये दो चमच का इस्तमाल कर दी और गर्व मसाला एक चोपा चमच अच्छे से निक्स करोंगी यह हमारे मसाले अच्छे से निक्स हो चुके हैं अब मैं इसे एक सी दो मिनट के लिए फिर से रखे पकने दूंगी और मेडियम ही गैस रखेंगे हम आएए चेक करते हैं ये हमारी मस्रूम की सब्जी बन कर तियार हो चुकी है और अब मैं इसमें ये खुब सारा हरादिया डाल दूगी और ये हमारी मसालेदार मस्रूम और सिम्ला मिर्च की सब्जी बन कर तियार हो चुकी है एक पाउल के अंदर सब करूँगी ये हमारी मस्रूम और सिम्ला मिर्च की सब्जी बन कर तियार हो चुकी है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सस्क्राइब करना ना भूलें धन्यवाद